इंडिया में जो करने की जो percentage चाहिए, 12th pass होनी चाहिए आपकी, 50 to 60% के बीच में आपकी जो भी percentage है, मतलब इन टोटल आप ये मान लीजिए, 50% से ज़ादा आपके marks होनी चाहिए, आपका admission हो जाएगा, 12 वी आपकी pass होनी चाहिए, किसी भी एक जो recognize मानने तपर आप जो board होत होते हैं, तो कहीं ना कहीं, अच्छी किस ना किसी job में आपका chain selection ज़रूर हो जाएगा, bachelor of vocational studies, vocational studies मेरा कहने का मतलब आपका ये है, कि bachelor में आप कोई भी course, जो 3 साल के courses करते हो, जहाँ practical पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, practical को ज़्याद तवज्यों दी जाती है, और practical स ही क्योंकि आप आगे जाकर जो भी technical fields होते हैं, मतलब जहाँ पर practically ही काम किया जाता है, तियोरी का इतना ज़्यादा उसमें रोल नहीं होता, तो उनी सब चीजों के लिए BVOK नाम के जो courses है, courses में इसलिए बोल रहा हम, बहुत सारे courses कंदर आते हैं, bachelor of vocational studies को बोलते हैं, या होता है, और दोस्तो practically ज्यान लेने के बाद में, practically knowledge लेने के बाद में, अलग-अलग fields में, engineering का field हो, या Medicare का हो, arts का हो, science का हो, management, commerce, banking और ऐसे कई सारे sectors होते हैं, जिनमें आपको job मिलती है, job लेने के बाद में, आप technically, practically जो आपने सीखा था, या कहीं पर job ने training ली थी, उसके आदारत पर ही आप job करते हैं, बीवोक के बारे में, सारे आपके doubt साथ में, अपनी इस वीडियो के माध्यम से, बीवोकेशनल के बारे में, ज़्यादा कुछ जानने के लिए, दोस्तों, बने रही है हमारी इस वीडियो की साथ, नमस्क्रा दोस्तों, सागत करता हूँ आप आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर, जिसका नाम है University India, मेरा नाम है विरिंदवर्माई, जैसे आप सभी जानते हैं, हम देश-विडेश की universities, colleges, उनके courses को explore and review करते हैं, और आपको बताते हैं, सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं, दोस्तों, बीवोक के बारे में, ज़्याद यह जो students है, अलग-अलग sectors में जाते हैं, अलग-अलग companies में जाते हैं, अलग-अलग laboratory में जाते हैं, या जहाँ पर भी उन्हें वो practical सीखने को मिलता है, वहाँ वो जाके join करते हैं, आपको course करना है Bachelor of Vocational Studies, या Bachelor of Vocation, या फिर Simple Way में BWOC, तीन साल का यह दोस्तों course होता है, जो सारे courses के अंदर होते हैं, सबको अगर हम डिटेल में हम बात करें, बट तीन साल का course है, बैसलर डिगरी आप इसको बोल सकते हैं, BWOC की जो बात कर रहे हैं अभी हम, दोस्तों आप इसको कुछ इस तरह समझ सकते हैं, कि मान लीजे किसी भी एक medical industry में में काम करते हैं, या blood test क कुछ भी ऐसा एक testing हो सकते हैं, जहांपर की practically ही आप सबसे ज़ादा करते हैं, बट आपके पास classes लेने के लिए उतना वक्त नहीं होता, या फिर आप चाते हैं ज़ादा exposure लेना, exposure के अंदर practically आप कितना कुछ सीखते हैं, don't be qualified, be educated, educated में इसलिए बोलता हूँ, कितना practically चीज करता है, क्योंकि आपको practically सब को सिखाता है इस course के अंदर, दोस्तों be vocational के, be woke के किसी भी course में आप admission लेना चाते हैं, किसी भी course के बारे में कुछ भी आप जानना चाते हैं, जानना चाते हैं कौन सी अच्छी universities हैं, जो सही तरह से placement भी आपको देंगी और सही तरह से practically चीज ये universities में जो courses चला जाते हैं, किन-किन sectors में आप करते हैं, कुछ sectors में आपको बतायाता हूँ, बाकि आप समझ जाएंगे disciplines कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि आप engineering में कर सकते हैं, अर्ट्स में कर सकते हैं, science में भी कर सकते हैं, management में बहुत सारे courses है, commerce में भी, banking, applications में भी, computer में और साथ में food management में भी, और भी बहुत सारे courses होते हैं, जिस sectors में आप जाकर, be vocational course में admission ले सकते हैं, और जो इंडिया में जो करने की percentage चाहिए, 12th pass होनी चाहिए आपकी, 50-60% के बीच में आपकी जो भी percentage है, मतलब in total आप ये मान लीजिए, 50% से जादा आपके marks होनी चाहिए आपका admission हो जाएगा, बार भी आपकी pass होनी चाहिए, किसी भी एक जो recognize मानने तप्राप जो board होते हैं, वहाँ से आप pass होनी चाहिए, और या फिर आपने diploma किया हो, तो भी आप कर सकते हैं इस course को, और course को करने के लिए, fees की भी अगर हम बात करें, इतनी जादा fees भी नहीं है सरकारी संस्थाओं में जाओगे, तो ये fees पाल जारे शुरू हो जाती है, बट प्राइवेट किसी भी युनिवरस्टी में आप जाते हो, तो fees वो बी सजारे शुरू होती है, और एक लाग के बीच में per year की fees हो सकती है, टोटल फीस भी हो सकती है, वो university to university depend करता है, बट जब आप BVO course कर लेते हैं, Bvocational course complete कर लेते हैं, आपको knowledge बहुत मिल जाती है, क्योंकि practically ही इन चीजों पर ध्यान दिया जाता है, आप कुछ चीजे जो आपको जानने वाली चीजे होती हैं, वो क्या क्या है, तीन साले course जैसे मैंने आप भी आपको बताया, कि तीन साले course को आ नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें सारा का सारा जो जो जोड दिया गया है, वो दिया गया है practical knowledge को, क्योंकि practically जब तक आप चीज सीखोगे नहीं, तब तक जो field में आप जब आते हो, जो reality आपके सामने आती है, आप क्या पढ़कर आए हो, तभी पता चलेगी, जब आप उसकी practically knowledge देकर आओगे, बी-vocational में admission लेने के लिए, बी-vok में admission लेने के लिए, merit waste पर भी होता है, कई universities, interest में अप जाएगा, बहुत सारी universities करवाती हैं, और जितने भी streams होती हैं, जैसे मैंने आपको बताया, agriculture में जाओ, multimedia में जाए, animation में, software development में जाए, auto mills में जाए, या medical laboratory में जा सकते हैं, retail management में जा सकते हैं, food processing में जा सकते हैं, financial management में जा सकते हैं, साथ में aircraft maintenance में जा सकते हैं, journalism and mass communication, और भी बहुत सारे courses होते हैं, जिसके अंदर आप vocational courses की studies आप ले सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था, बहुत सारे courses available हैं, उन सब में, आप चाहे तो course complete कर सकते हैं बहुत सारे private universities हैं जो इस course को करवाती है be vocational दोस्तों मैं ये मानूंगा कि be vocational एक complete एक package है उन सभी students के लिए जो course को करते ही कही न कहीं job चाते हैं placement चाते हैं और जो भी students चाते हैं इस course को complete करने के बाद कि जो ये competition जो competitive world है उसमें नाम कमा सकें या फिर आगे बढ़कर आ सकें क्योंकि बहुत सारे students कही न कहीं practice कुछ न कुछ कर रहे होते हैं कहीं न कहीं practically वो किस न किसी काम में हैं पर वो education लेना भी चाते हैं और इस course का सही माइनों में मतलब भी यही है कि practically आपको knowledge gain होनी चाहिए exposure आपको मिलना चाहिए और वो सारी के सारी जो conditions है पूरी कर देता है BVOK course BVOK में सबी वो courses हैं दोस्तों जो courses करने के बाद में आपको job आसानी से मिल जाएगी और किसी भी तरह की समस्या का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा BVOK के किस course के बारे में आप जानना चाहते हैं या फिर किस university या college के बारे में आप जानना चाहते हैं जो BVOK course को करवाता है उसके बारे में क्या detail आप जानना चाहते हैं comment box में में सवालों को पूछना हम reply आपको ज़रूरू करेंगे और साथ में ही next video आप BVOK के किस course पर चाहते हैं वो भी बताना हम उस course के बारे में complete details लेकर आएंगे और कौन सी अच्छी universities करवाती है उसके बारे में भी बताएंगे दोस्तों मैं मित करता हूँ आज का हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा BVOK के बारे में आपने जाना होगा हमारी वीडियो को जादे जादे अपने दोस्तों परिजन परिवार में शेयर करें ताकि हमें और motivation मिल सके और इसी तरह की educational और वीडियो हम आपके लेकर आ सके अच्छा लगा वाच का वीडियो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की educational वीडियो हम आपके लेकर आ सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्राइब दोसर निवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए